Hello friends, you are most welcome to my channel The River Textbook. आज हम पढ़ेंगे chapter number 11 Transportation in Animals and Plants. सामान्य जीवन में किसी भी वस्तु को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने की प्रक्रिया को हम ट्रांसपोर्टेशन कहते हैं। मनुष्य जीव एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं। मनुष्य चीज़ों को एक जगह से दूसरे जगह लेके जाते हैं। चीज़ों को एक जगह से दूसरे जगह लेके जाने की प्रक्रिया को हम ट्रांसपोर्टेशन कहते हैं। पर इस चैप्टर में transportation in animals and plant से मतलब है जो भोजन हम खाते हैं उस भोजन को जानवरों में, पशुओं में, पौधों में, उनके विभिन्न पार्ट्स में उसका पहुंचना जरूरी है ताकि उसकी उपयोगिता हो सके और उसको उप, उसको उपयोग करने के बाद जो वहाँ से वेस्ट प्रोडक्ट निकलता है उस वेस्ट प्रोडक्ट को उस जगह पहुंचाया जा सके जहां से फिर वो शरीर से बाहर निकल जाए। तो इस चैप्टर में transportation in animals and plants से मतलब ये है, ट्रांसपोर्टेशन का हिंदी वर्ड होता है परिवहन। You have learned earlier that all organisms need food, water and oxygen for survival. आप पहले पढ़ चुके हैं कि सारे जीवों को भोजन, पानी और ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है जीवित रहने के लिए। They need to transport all these to various parts of their body. जीवों को इन चीज़ों को अलग-अलग उनके विभिन्न पार्ट्स में पहुंचाने की आवश्यकता होती है। भोजन, पानी, ऑक्सीजन, ये जीवों को उनके अलग-अलग पार्ट्स में पहुंचाने की आवश्यकता होती है। Further, animals need to transport wastes to parts from where they can be removed. फिर उसके बाद जब ये चीज़ें यूज हो जाती हैं तो उसके बाद जो वेस्ट तैयार होता है, इन वेस्ट्स को उस पार्ट तक पहुंचाने की आवश्यकता होती है जिस पार्ट से उसको बाहर निकाला जा सके। Have you wondered how all this is achieved? क्या कभी आपने सोचा है कि ये होता कैसे है? Look at figure 11.1. Do you see the heart and the blood vessels? चलिए 11.1 है ये, और यहाँ पे हार्ट है और ब्लड वेसल्स है। ब्लड वेसल्स दो तरह के होते हैं, वेन और आर्टरी। इसका फोटो दिया हुआ है। हार्ट मुट्ठी के आकार का होता है।
जो दोनों लंग्स के बीच में होता है। They function to transport substances and together form the circulatory system. Heart का और ब्लड वेसल्स, इनका काम है चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना, और ये, ये मिला करके सर्कुलेटरी सिस्टम बनते हैं। ये हार्ट और वेसल्स मिलके सर्कुलेटरी सिस्टम होते हैं। In this chapter you shall learn about transport of substances in plants and animals. इस अध्याय में आप प्लांट्स और एनिमल्स में पदार्थों के पदार्थ, पदार्थों के ट्रांसपोर्ट, पदार्थों के परिवहन के बारे में आप पढ़ेंगे। सर्कुलेटरी सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या-क्या आता है? Blood. What happens when you get a cut on your body? क्या होता है जब आपके शरीर में एक कट हो जाता है? ब्लड फ्लोज आउट, खून बाहर निकल आता है। बट व्हाट इज ब्लड? लेकिन ब्लड है क्या? ब्लड को हिंदी में हम रक्त कहते हैं। Blood is the fluid which flows in blood vessels. हमारे शरीर में पाइप की जैसा चीज़ होता है जिससे कि ब्लड एक जगह से दूसरे जगह जाता है। तो ब्लड एक लिक्विड है, एक तरल पदार्थ है जो कि हमारे ब्लड वेसल्स में फ्लो करता है। It transports substances like digested food from the small intestine to the other parts of the body. Blood क्या करता है कि वो हमारे पचे हुए खाने को स्मॉल इंटेस्टाइन से हमारे शरीर के दूसरे भाग में पहुंचाता है, दूसरे भागों में पहुंचाता है। It carries oxygen from the lungs to the cells of the body. Blood हमारे लंग्स से सेल, हमारे बॉडी के सेल्स तक ऑक्सीजन को पहुंचाता है। It also transports waste for removal from the body. ये हमारे बॉडी से वेस्ट को भी ट्रांसपोर्ट करता है जिससे कि हमारे शरीर से वेस्ट बाहर निकल जाए। How does the blood carry various substances? Blood इन विभिन्न पदार्थों को कैसे लेके जाता है? Blood is a liquid. Blood एक तरल पदार्थ है which has cells of various kinds suspended in it. Blood एक तरल पदार्थ है जिसमें विभिन्न प्रकार के कोशिकाएँ इसमें तैरते रहते हैं। सेल्स को हम हिंदी में कोशिका कहते हैं। Why is the colour of blood red? Blood का कलर लाल क्यों है?
The fluid part of the blood is called plasma. जो लिक्विड पार्ट होता है, जो पानी का, ये ब्लड का, हमारे खून का, उसे हम प्लाज्मा कहते हैं। One type of cells are the red blood cells in bracket RBC which contain a red pigment called haemoglobin. Blood में एक तरह का सेल होता है, उसको आरबीसी कहते हैं, जिसमें कि एक रेड पिगमेंट होता है जिससे ब्लड का रंग लाल होता है, उसे हेमोग्लोबिन कहते हैं। Haemoglobin binds with oxygen and transport it to all the parts of the body and ultimately to all the cells. Haemoglobin oxygen, oxygen को अपने साथ लेकर के शरीर के सारे पार्ट्स में पहुंचा देता है और सारे पार्ट्स में ऑक्सीजन पहुंचने के बाद अल्टीमेटली लास्ट में सारे सेल्स तक पहुंच जाता है oxygen. It will be difficult to provide oxygen efficiently to all the cells of the body without haemoglobin. Haemoglobin के बिना ये ऑक्सीजन को पहुंचाना सारे सेल्स में कट-, काफी कठिन काम होगा। The presence of haemoglobin makes blood appear red. Haemoglobin की मौजूदगी से खून लाल दिखता है। The blood also has white blood cells WBC in bracket which fight against germs and may enter our body, that may enter our body. हमारे खून में एक वाइट ब्लड सेल्स होता है जो कि कीटाणुओं से लड़ने में मदद करता है, जो हानिकारक कीटाणुओं से जो कि हमारे शरीर में आ सकते हैं। Boojho fell down while playing a game and his knee got injured. Blood was coming out from the cut. After some time he noticed that bleeding had stopped and a dark red clot had plugged the cut. Boojho was puzzled about this. The clot is formed because of the presence of another type of cells in the blood called platelets. Boojho खेल, खेलने के दौरान गिर गया और उसके घुटने में चोट आ गया। चोट आने की वजह से उसके घुटने से ब्लड आने लगा, लेकिन थोड़ी देर के बाद खुद ही ब्लड का आना बंद हो गया, क्योंकि वहां पे एक गाढ़े कलर का, डार्क रेड कलर का वहां पे गाढ़ा खून जम गया।
और वो गाढ़ा खून जमने की वजह से क्या हुआ कि वहाँ से खून आना बंद हो गया। बूझो ये सोच में पड़ गया। वहाँ पे जो क्लॉट हुआ था, ब्लड के अंदर में एक सेल्स होता है जिसे हम प्लेटलेट्स कहते हैं, वो ब्लड क्लॉटिंग करने में मदद करता है, ब्लड को जमा करने में मदद करता है। अगर कहीं कट हो जाता है तो ब्लड वहाँ पे उसको ब्लड क्लॉटिंग करके ब्लड, ब्लड के फ्लो को रोक देता है। तो ये प्लेटलेट्स के हेल्प से होता है। अब इसके बाद ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स जिसके जरिए ब्लड का आना जाना होता है। There are different types of blood vessels in the body. You know that during inhalation a fresh supply of oxygen fills the lungs. Oxygen has to be transported to the rest of the body. हमारे शरीर में अलग-अलग प्रकार के ब्लड वेसल्स होते हैं। आपको पता है कि जब हम श्वास को अंदर लेते हैं तो फ्रेश सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन हमारे लंग्स को भर देता है। हमारा लंग्स जो है ताजे ऑक्सीजन से वो भर जाता है। ऑक्सीजन को फिर उसके बाद लंग्स से ऑक्सीजन को फिर बाकी के शरीर में भी उसे पहुंचाया जाता है, पहुंचाने की जरूरत है, आवश्यकता है। Also the blood picks up the waste materials including carbon dioxide from the cells. Blood हमारे सेल से वेस्ट मटेरियल जैसे कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर के जाने में मदद करता है, लेके जाता ही है। This blood has to go back to the heart for transport to the lungs for removal of carbon dioxide as you have learned in chapter 10. जैसा कि आपने चैप्टर 10 में पढ़ा है कि ब्लड को फिर वापस हार्ट तक पहुंचना होता है ताकि वो कार्बन डाइऑक्साइड को लंग्स तक फिर से ट्रांसपोर्ट कर सके, सो that carbon dioxide वहां से फिर बाहर निकाला जा सके। इसलिए दो तरह का ब्लड वेसल्स होता है, एक होता है आर्टरीज और दूसरा होता है वेन्स। तो एक ऑक्सीजनेटेड ब्लड लाने में मदद करता है और दूसरा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के रिमूवल में हेल्प करता है। Arteries carry oxygen rich blood from the heart to all parts of the body. Arteries का काम है, ये एक तरह का ब्लड वेसल है जो कि ऑक्सीजन वाला ब्लड हमारे हार्ट से शरीर के दूसरे अंगों तक ये पहुंचाता है। Arteries. Since the blood flow is rapid and at a high pressure, the arteries have thick elastic walls. अब चूंकि हमारे ब्लड वेसल में, आर्टरीज में ब्लड का फ्लो काफ़ी तेज होता है, फास्ट होता है, काफ़ी उसमें प्रेशर ज़्यादा रहता है, इसलिए आर्टरीज के अंदर में मोटा इलास्टिक का वॉल्स होता है।
Let us perform an activity to study the flow of blood through arteries. चलिए हम एक एक्टिविटी करते हैं जिसमें कि हम आर्टरीज के अंदर से ब्लड फ्लो को स्टडी करेंगे। Place the middle and index finger of your right hand on the inner side of your left wrist. Can you feel some throbbing movements? Why do you think there is throbbing? This throbbing is called the pulse and it is due to the blood flowing in the arteries. Count the number of pulse beats in 1 minute. How many pulse beats could you count? The number of beats per minute is called the pulse rate. A resting person usually has a pulse rate between 70 and 80 beats per minute. Find other places in your body where you can feel the pulse. Record your own pulse beats per minute and those of your classmates. यहाँ पे ये एक डायग्राम में देखिए, यहाँ पे आप पिक्चर में देख करके ज़्यादा बेटर समझ पाएंगे। जिस तरीके से यहाँ पे ये उंगली रखा गया है, अंदर की ओर है। आप अपने बाएं हाथ से, आप, आप अपने दाएं हाथ से बाएं हाथ के ऊपर रख सकते हैं, जिस पोजीशन में यहाँ रखा हुआ है। हम्म, मतलब बीच से थोड़ा अंदर, दाएं हाथ से बाएं हाथ के ऊपर, बाएं हाथ के ऊपर बीच से थोड़ा हम अंदर में, ये दोनों उंगलियों को आप रखिए, मिडिल फिंगर और इंडेक्स फिंगर को, और चेक कीजिएगा वहाँ पे थोड़ा सा धक धक का आवाज़ आएगा, उसको हम पल्स बीट कहते हैं। उसको एक मिनट में जितना, जितना नंबर ऑफ पल्स बीट होता है उसे हम पल्स रेट कहते हैं। आप खुद भी चेक कीजिए अपना कि एक मिनट में वहाँ पे कितना पल्स बीट करता है, और अपने दोस्तों का भी चेक कीजिए और आप अपने अवलोकन को लिखिए। एक आराम की स्थिति में एक नॉर्मल आदमी का पल्स रेट जो होता है 70 एंड 80 बीट्स होता है एक मिनट में, मतलब उसका पल्स बीट 72 एंड 80 होता है, 72 से 80 के बीच में होता है। आप अपने शरीर में ऐसे दूसरे जगह ढूंढिए जहाँ पे इस तरह का आपको पल्स बीट फील होता है।
चलिए, compare the values you obtained and insert them in table 11.1। अब जो आप अवलोकन करते हैं आप इसको 11.1 में आप लिखिए। Veins are the vessels which carry carbon dioxide rich blood from all parts of the body back to the heart. Carbon dioxide rich blood कह सकते हैं या फिर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भी कह सकते हैं। वेन्स का काम है, वेन्स वो वेसल्स है जो कि कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड को हमारे पार्ट्स से निकाल करके वो हार्ट तक पहुंचाता है, back to the heart. The veins have thin walls. Veins मोटे दीवार से बने होते हैं। There are valves present in veins which allow blood to flow only towards the heart. Veins के बीच में, वेन्स के अंदर में वॉल्व्स होता है जिससे कि ब्लड का जो दिशा होता है वो उस वॉल्व्स के जरिए वेन्स ब्लड का दिशा हार्ट की ओर ही बनाए रखता है। ये पल्मोनरी वेन से लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, फिर ये लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट में आता है, हार्ट से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आर्टरी के जरिए पूरे हमारे ब्लड ये इधर कैपिलरीज के माध्यम से हमारे बॉडी के सेल्स में, हमारे बॉडी के पार्ट्स में जाता है और फिर वहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ऊपर से वेंस के जरिए जाता है और फिर पल्मोनरी वेंस के जरिए हार्ट में जाता है और फिर हार्ट से वो पल्मोनरी आर्टरी के जरिए लंग्स में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड चला जाता है। ये हम आगे पढ़ेंगे। I am confused. Boojho confused है। I have learned that an artery always carries oxygen rich blood. Boojho हमें, बूझो ये पढ़ा है कि आर्टरीज हमेशा ऑक्सीजन वाला ब्लड लेके जाता है। फिर पहेली एक्सप्लेन करती है, Paheli explain that pulmonary artery carries blood from the heart. Pulmonary artery हमारे हार्ट से ब्लड को लेके जाता है। So it is called an artery, इसलिए इसको आर्टरी कहते हैं, not a vein. It carries carbon dioxide rich blood to the lungs. ये कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड जो है लंग्स तक पहुंचाता है। यहाँ पे है ये पल्मोनरी आर्टरी, ये बगल में है ये वाला, ये कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड जो है लंग्स तक पहुंचाता है।
उसके बाद pulmonary vein carries oxygen rich blood from the lungs to the heart. ये है पल्मोनरी वेन, ये ऑक्सीजन वाला ब्लड जो है ये हार्ट तक पहुंचाता है। Refer to figure 11.3. Do you see the arteries divide into smaller vessels? On reaching the tissues, they divide further into extremely thin tubes called capillaries. The capillaries join up to form veins, which empty into the heart. यहाँ पे नीचे ये आर्टरी जो है, आर्टरी डिवाइड होकर के कैपिलरी बन जाता है और उसके बाद कैपिलरी बन के फिर यहाँ वेन से ज्वाइन हो जाता है। The capillaries join up to the up to form veins, veins which empty into the heart. Capillary फिर वापस ज्वाइन होकर के वेन बनाता है, वहाँ से वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जा करके फिर हार्ट में खाली हो जाता है। फिर हार्ट से फिर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पल्मोनरी आर्टरी के जरिए लंग्स तक पहुँच जाता है। उसके बाद heart. The heart is an organ which beats continuously to act as a pump for the transport of blood, which carries other substances with it. Heart एक ऑर्गन है जो कि लगातार वो बीट करता है और वो पंप की तरह वो एक्ट करता है, ब्लड को ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है और ये लगातार थ्रू आउट जीवन चलते रहता है, हमेशा चलते रहता है। तो हार्ट के मदद से ब्लड पंप होता है और ब्लड क्या करता है कि अपने साथ-साथ दूसरी चीज़ों को शरीर के दूसरे पार्ट में पहुंचाता है। Imagine a pump working for years without stopping. आप अनु, आप सोचिए कि एक पंप जो कि बिना रुके पूरे जीवन काम करता है, एब्सोल्युटली इम्पॉसिबल।
Yet our heart works like a pump non stop. Pump जीवन भर नहीं चल सकता है लगातार, लेकिन हमारा हार्ट पंप की तरह है, लेकिन वो पूरा जीवन भर चलता है। Let us now learn about the heart. चलिए हम हार्ट के बारे में पढ़ते हैं। The heart is located in the chest cavity. Chest cavity हमारे चेस्ट के अंदर में जो खाली जगह है उसे हम चेस्ट कैविटी कहते हैं, और हमारा हार्ट हमारे चेस्ट कैविटी में है। With its lower tip slightly tilted towards the left. उसका जो नीचे का जो टिप है वो लेफ्ट की ओर टिल्टेड रहता है। यहाँ पे है हार्ट, ये है heart. Hold your fingers inwards on your palm, that makes your fist. एक मुट्ठी बनाइए। Your heart is रफली the size of your fist. आपकी जो हार्ट की जो साइज है वो एक मुट्ठी के आकार की होती है लगभग। What will happen if the blood rich in oxygen and the blood rich in carbon dioxide mix with each other? क्या होगा अगर ऑक्सीजन वाला ब्लड कार्बन डाइऑक्साइड वाले ब्लड से मिल जाए तो? To avoid this from happening, the heart has four chambers. The two upper chambers are called atria, single, singular atrium in the bracket, and the two lower chambers are called ventricles. अब इससे बचने के लिए कि ऑक्सीजन वाला ब्लड कार्बन डाइऑक्साइड वाले ब्लड से दोनों मिक्सअप ना हो जाए, इसके लिए हमारा जो हार्ट है वो चार चैम्बर्स में बटा होता है। एक होता है एट्रिया और दूसरा होता है वेंट्रिकल्स। एट्रिया अपर चैम्बर होता है और वेंट्रिकल्स लोअर चैम्बर होता है। The partition between the chambers help to avoid mixing up of blood rich in oxygen with the blood rich in carbon dioxide. अब इस पार्ट ये चार चैम्बर में बटे होने की वजह से ये ऑक्सीजन वाला ब्लड कार्बन डाइऑक्साइड वाले ब्लड से मिक्स नहीं होता है। To understand the functioning of the circulatory system, start from the right side of the heart in figure 11.3 and follow the arrows. These arrows show the direction of the blood flow from the heart To the lungs and back to the heart from where it is pumped to the rest of the body. चलिए हम यहाँ पे इस डायग्राम में देखते हैं, ये वाले डायग्राम में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट में आ रहा है और हार्ट से ऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ पे आर्टरी के जरिए आते हुए यहाँ कैपिलरीज के जरिए, कैपिलरीज के जरिए हमारे बॉडी के सेल्स में चला जाता है और उसके बाद वहीं से फिर सेल्स से आपको कैपिलरीज के माध्यम से, जो कि यहाँ पे वेन बन जाता है, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, कार्बन डाइऑक्साइड वाला जो ब्लड है, वो हमारे हार्ट में चला जाता है और उसके बाद हमारे हार्ट से कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड जो है पल्मोनरी आर्टरी में चला जाता है और वहाँ से वो लंग्स में चला जाता है। Heart beat. The walls of the chambers of the heart are made up of muscles. जो चैम्बर्स के जो दीवार होते हैं वो मसल्स के दीवार होते हैं। जो हमारे हार्ट के जो चैम्बर्स के जो दीवार होते हैं वो मसल्स के बने होते हैं। These muscles contract and relax rhythmically. अब ये एक रिदम में कॉन्ट्रैक्ट करता है, सिकुड़ता है और रिलैक्स करता है, फैलता है, एक लयबद्ध होकर के ये सिकुड़ता है और फैलता है। This rhythmic contraction followed by its relaxation constitute a heart beat. अब ये जो रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन होता है रिलैक्सेशन के बाद, ये एक हार्ट बीट होता है, ये that is called one heart beat. Remember that heart beats continue every moment of our life. ध्यान रखिए कि हार्ट बीट्स जो है पूरे जीवन हमारे चलते रहता है। If you place your hand on the left side of your chest, आप अपने चेस्ट के लेफ्ट साइड में हाथ रखते हैं तो you can feel your heart beat, आप अपने हार्ट बीट को फील कर पाएंगे। The doctor feels your heart beats with the help of an instrument called a stethoscope. Doctor चिकित्सक जो हैं वे हार्ट बीट को स्टेथोस्कोप से नापते हैं, उससे वो चेक करते हैं। A doctor uses the stethoscope as a device to amplify the sound of the heart. Stethoscope से क्या होता है कि जो आवाज़ है वो ज़्यादा ज़ोर से सुनाई जाता है और जो साउंड जो है हार्ट बीट का वो स्टेथोस्कोप के जरिए उसका साउंड बढ़ जाता है, जिससे डॉक्टर को ज़्यादा क्लियर सुनाई देता है। It consists of a chest piece that carries a sensitive diagram, diaphragm, sorry.
Two ear pieces and a tube joining the parts. Doctors can get clues about the condition of your heart by listening through a stethoscope. आपके चेस्ट का क्लू, आपका हार्ट कैसे चल रहा है, इसका क्लू चिकित्सकों को जब वो स्टेथोस्कोप से चेक करते हैं तो उसका क्लू मिल जाता है। अब यहाँ पे स्टेथोस्कोप का आप पार्ट देखिए, ईयर पीस है, दो ईयर पीस है, ट्यूब है और ये है चेस्ट पीस। चेस्ट पीस जो कि जिसको डॉक्टर ले जा करके वहाँ पे कनेक्ट करते हैं। Activity 11.2, take a small funnel of 6 to 7 centimetre in diameter. 6 से 7 सेंटीमीटर का ये फनेल देखिए डाय-, डायग्राम में, पिक्चर में। Fix a rubber tube, 50 centimetre का लगभग एक रबर ट्यूब जो है उसको टाइटली फिक्स कीजिए on the stem of the funnel. Funnel के ऊपर देखिए यहाँ पे जैसे फिक्स किया है। Stretch a rubber sheet और a balloon on the mouth of the funnel and fix it tightly with a rubber band. ऊपर में देखिए यहाँ पे एक रबर शीट या फिर एक बलून को फैला करके उसके मुंह पे लगाइए और रबर बैंड से आप उसको बांध दीजिए। Put the open open end of the tube on one of your ears, और जो यहाँ पे दूसरा दूसरा जो एंड है उसको अपने कान में लगाइए। यहाँ पे पिक्चर में जैसे दिया हुआ है, ये बच्चा जैसे कर रहा है। Place the mouth of the funnel on your chest near the heart. आप हार्ट, हार्ट के पास फनेल को रखिए, फनेल का जो मुंह है उसको आप रखिए। Now try to listen carefully, उसके बाद आप ध्यान से सुनने का प्रयास कीजिए। Do you hear a regular thumping sound? आप धक धक का आवाज़ आप लगातार आप सुनेंगे, that is called thumping sound. The sound is that of heart beats. वो जो थम्पिंग साउंड है वो हार्ट बीट्स है। How many times did your heart beat in a minute? आपका हार्ट कितने बार बीट करता है एक मिनट में, आपके हार्ट में कितने बार बीटिंग होती है। Count again after running for 4 to 5 minutes. 4 से 5 मिनट दौड़ने के बाद उसके बाद फिर आप अपने हार्ट बीट को आप चेक कीजिए और आप अपने मतलब जो आप पाते हैं जो आप उसको आप लिखिए।
उसको तुलना कीजिए। मतलब रेस्ट में है तब आपका हार्ट बीट कैसा है, फिर थोड़ा देर दौड़िए, उसके बाद चेक कीजिए, तुलना कीजिए। Record your own pulse rate and heart beat and that of your friends while resting and after running and record in table 11.2. Table 11.2 में आप अपना पल्स रेट और हार्ट बीट, अपने दोस्तों का पल्स रेट और हार्ट बीट आप रेस्ट के पोजीशन में, उसके बाद दौड़ने के बाद आप लिखिए उसको। Do you find any relationship between your heart beat and pulse rate? क्या आपको दोनों में कोई रिलेशनशिप दिखता है हार्ट बीट और पल्स रेट में? Each heart beat generate one, one pulse in the arteries and the pulse rate per minute indicates the rate of heartbeat. अभी हमारा क्या है कि हमारा हार्ट बीट, एक हार्ट बीट एक पल्स जनरेट करता है हमारे आर्टरीज में, इसलिए एक मिनट में जो पल्स रेट होता है वही हमारा एक मिनट में हार्ट बीट होता है। The rhythmic beating of the various chambers of the heart maintain circulation of blood and transport of substances to the different parts of the body. ये जो लयबद्ध रिदमिक तरीका से हमारे चैम्बर्स में, हार्ट के चैम्बर्स में जो मूवमेंट होता है, इस मूवमेंट से क्या होता है कि हमारे ब्लड में सर्कुलेशन होता है। ये हमारे, ये जो मूवमेंट है हमारे ब्लड के सर्कुलेशन को बनाए रखता है और हमारे ब्लड के सर्कुलेशन होने की वजह से क्या होता है कि जो सब्सटेंसेस, पदार्थों का ट्रांसपोर्ट एक जगह से बॉडी में एक पार्ट से दूसरे पार्ट हो जाता है हमारे बॉडी में। Boojho wonders if sponges and hydra also have blood. Boojho सोच रहा है कि स्पॉन्जेस और हाइड्रा में भी क्या खून होता है। Animals such as sponges and hydra do not possesses any circulatory system. जानवर जैसे कि स्पॉन्जेस हैं और हाइड्रा हैं, इनके अंदर में किसी भी तरह का कोई सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होता है। The water in which they live brings food and oxygen as it enters their bodies. पानी जो है ऐसे जीवों के शरीर के अंदर जाता है, अंदर जा करके इनको, इनके शरीर के अंदर जा करके पानी जो है इनके लिए ऑक्सीजन और खाना पहुंचाता है। The water carries away waste materials and carbon dioxide as it moves out. अब पानी जो अंदर गया हुआ है वो वहाँ से वेस्ट मटेरियल और कार्बन डाइऑक्साइड लेकर के बाहर निकल जाता है।
Thus these animals do not need a circulatory fluid like the blood. Circulatory fluid जैसे कि हमारे शरीर में, जीवों के शरीर में होता है ब्लड, उस तरह का किसी भी तरह का सर्कुलेटरी फ्लूइड की आवश्यकता नहीं है इस तरह के जीवों में, क्योंकि इनका जो काम है, इनका ट्रांसपोर्ट का काम है, वो वाटर कर देता है। Let us now learn about the removal of waste other than carbon dioxide. अब चलिए हम कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा जो दूसरे वेस्ट प्रोडक्ट है वो कैसे निकलता है। एक्सक्रेशन इन एनिमल्स। एक्सक्रेशन को हम हिंदी में उत्सर्जन कहते हैं। हिंदी वर्ड का एक अलग ही मजा है, जानना चाहिए। इंग्लिश मीडियम के बच्चों को भी शुद्ध हिंदी थोड़ा जानना चाहिए। एक्सक्रेशन का हिंदी मतलब होता है उत्सर्जन। जानवरों में excretion. Recall how carbon dioxide is removed as waste from the body through the lungs during exhalation. याद कीजिए कि कार्बन डाइऑक्साइड कैसे हमारे शरीर से निकाल दिया जाता है जब बाहर जब हम श्वास फेंकते हैं लंग्स के द्वारा। Also recall that the undigested food is removed during the egestion. Egestion के द्वारा हमारा जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो बाहर निकल जाता है, जो अन-, जो पचा हुआ खाना नहीं है, जो बेकार खाना है। Let us now find out how the outer waste materials are removed from the body. चलिए हम देखते हैं कि हमारा जो अदर वेस्ट मटेरियल्स है, sorry other, other waste material इधर लिखा हुआ था, मैं आउटर पढ़ दिया था। अदर वेस्ट मटेरियल हमारा कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा वो कैसे हमारे शरीर से निकलता है। You may wonder where these unwanted materials come from. आप सोच सक-, आप सोच रहे होंगे कि ये सारे जो अनवांटेड मटेरियल्स है, ये सारा जो कचरा है वो आता कहाँ से। When our cells perform their function certain waste products are released. जब हमारा सेल अपना काम करता है, अपना जो लाइफ प्रोसेस का जो काम करता है, तो वो वेस्ट जनरेट करता है। These are toxic and hence need to be removed from the body. ये हानिकारक होते हैं, इसलिए इन्हें शरीर से बाहर निकालने की आवश्यकता होती है। The process of removal of waste produced in the cells of the living organism is called excretion. ये जो प्रक्रिया है जिससे कि सेल हमारे बॉडी से वेस्ट को बाहर निकालता है, उसे हम एक्सक्रेशन कहते हैं। हम्म, एक्सक्रेशन वो प्रक्रिया जिससे जीव अपने सेल से वेस्ट को बाहर निकालते हैं, इस प्रक्रिया को एक्सक्रेशन कहते हैं। The parts involved in excretion forms the excretory system.
जो पार्ट्स इस प्रक्रिया को पूरा करते हैं, इस प्रक्रिया का जो निष्पादन करते हैं, उन्हें, उसे, उन पार्ट्स को हम एक्सक्रेटरी सिस्टम कहते हैं। एक्सक्रेटरी सिस्टम इन ह्यूमंस, चलिए ह्यूमंस में हम एक्सक्रेटरी सिस्टम देखते हैं। The waste which is present in the blood has to be removed from the body. जो वेस्ट हमारे ब्लड में मौजूद होता है उसको हमारे शरीर से निकालने की आवश्यकता होती है। How can this be done? A mechanism to filter the blood is required. एक कार्य विधि की आवश्यकता है जिससे कि खून को साफ किया जा सके। This is done by the blood capillaries in the kidneys. अब ये खून की सफाई की प्रक्रिया कहाँ पे होती है? तो किडनी के अंदर में ब्लड कैपिलरीज होता है, उससे खून की सफाई होती है। When the blood reaches the two kidneys it contains both useful and harmful substances. जब ब्लड किडनी में पहुंच, पहुंच, पहुंचता है तो उस समय ब्लड के अंदर में काम की भी चीज़ होती है और हानिकारक चीज़ें भी होती है। The useful substances are absorb back into the blood. जो काम की चीज़ें हैं उसको ब्लड के द्वारा फिर से एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। The waste dissolved in water are removed as urine. और जो वेस्ट होता है वो पेशाब के जरिए पानी में घोल के बाहर चला जाता है। From the kidneys the urine goes into the urinary bladder. Kidney से जो यूरिन है वो यूरिनरी ब्लैडर में चला जाता है through through tube, tube like ureters. यहाँ पे है आपको यूरेटर्स का फोटो ऊपर में, ये है यूरेटर, ये है यूरेटर। यहाँ से यूरिन यूरिनरी ब्लैडर में चला जाता है और यहाँ नीचे यूरेथ्रा है, यूरेथ्रा से यूरिनरी ओपनिंग है नीचे में और इस ओपनिंग से समय-समय पे पेशाब निकलते रहता है। It is stored in the bladder and is passed out through the urinary opening at the end of the muscular tube called urethra. जो यूरिन है यूरिनरी ब्लैडर में स्टोर हो जाता है और उसके बाद नीचे में ये यूरेथ्रा है। The kidneys, ureters, bladder and urethra form the excretory system. Kidneys हो गया, यूरेटर्स हो गया, ब्लैडर हो गया, ये मिला करके एक्सक्रेटरी सिस्टम होता है। ब्लैडर एंड यूरेथ्रा ये मिला करके एक्सक्रेटरी सिस्टम बनता है।
An adult human beings normally passes out 1 to 1.8 litre of urine in 24 hours. एक युवा मनुष्य सामान्यतः 24 घंटा में 1 से 1.8 लीटर यूरिन करता है, 24 घंटों में पेशाब करता है वो। The urine consists of 95% water, 2.5% urea and 2.5% other waste products. Urine के अंदर में 95% पानी होता है, 2.5% यूरिया होता है और 2.5% दूसरे वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं। We have all experienced that we sweat on a hot summer day. हम लोगों ने, हम लोग अक्सर देखते हैं कि हमारे गर्म, गर्मी के मौसम में, गर्मी के दिनों में हमें पसीना होता है। The sweat contains water and salt. पसीने के अंदर में पानी होता है और नमक होता है। Boojho has seen that sometimes in summer white patches are formed on our clothes, especially in areas like underarms, कांख के अंदर में। These marks are left by salts present in the sweat. बूझो ने ऐसा देखा है कि कभी-कभी गर्मी के मौसम में उजले कलर के धब्बे लग जाते हैं कांख के नीचे, कपड़े के कप, कपड़ा जहाँ पे कांख के नीचे वाले हिस्से में वहाँ पे उजले कलर का धब्बा लग जाता है। एक्चुअली वो मार्क, उस मार्क से पता चलता है कि वहाँ सॉल्ट की मौजूदगी है, पसीने के अंदर में सॉल्ट है, उस मार्क से पता चलता है। Does sweat serve any other function? क्या पसीना कुछ और भी काम करता है? We know that the water kept in an earthen pot is cooler. जैसा कि हम जानते हैं कि घड़े के अंदर में रखा हुआ पानी ठंडा होता है। This is because the water evaporates from the pores of the pot which cause cooling. ये ऐसा इसलिए होता है कि जो घड़ा का, घड़ा के अंदर में जो छोटा-छोटा छेद होता है वहाँ से पानी इवेपोरेट कर जाता है, वहाँ से पानी के अंदर का जो हीट है वो निकल जाता है, इसलिए वहाँ पे कूलिंग इफेक्ट रहता है, घड़े के अंदर का पानी ठंडा रहता है। Paheli wants to know whether other animals also urinate. Paheli जानना चाहती है कि क्या दूसरे जानवर भी पेशाब करते हैं। The way in which waste chemicals are removed from the body of the animal depends on the availability of water. अब ये जो तरीका है कि जो जानवर अपने बॉडी से वेस्ट केमिकल्स को जो निकालते हैं वो डिपेंड करता है कि उनके अंदर में पानी की मौजूदगी कितनी है। Aquatic animals like fishes excrete cell waste as ammonia which directly dissolves in water. जो पानी में रहने वाले जीव हैं वो वेस्ट के रूप में वो अमोनिया छोड़ते हैं जो कि पानी में सीधा घुल जाता है। Some land animals like birds, lizards, snakes excrete a semi solid white coloured compound, उसको हम यूरिक कहते हैं, यूरिक एसिड कहते हैं। कुछ जानवर जैसे पक्षी हो गए, लिजर्ड्स हो गए, सांप हो गए, ये सेमी सॉलिड मतलब सेमी सॉलिड उजले कलर का एक चीज पदार्थ छोड़ते हैं, इसको हम कहते हैं uric acid. The major excretory product in humans is urea. जो सबसे बड़ा जो उत्सर्ज उत्सर्जन करने का जो बाहर छोड़ने का जो प्रोडक्ट होता है वेस्ट के रूप में, वो उसमें यूरिया होता है सबसे सबसे बड़ा part. Sometimes a person's kidneys may stop working due to infection और इंजरी। कभी-कभी किसी आदमी का किडनी काम करना बंद कर देता है इन्फेक्शन की वजह से या फिर कभी चोट लग गया है उसकी वजह से। As a result of kidney failure waste products start accumulating in the blood. अगर किडनी फेल हो जाता है तो जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो खून में जमा होने लगता है। Such person can not, such persons can not survive unless their blood is filtered periodically through an artificial kidney. इस तरह का प्रॉब्लम अगर, अगर किसी इंसान के साथ हो जाता है तो वो अगर उसका समय समय पर उसके खून को फिल्टर नहीं किया जाएगा तो वो ज़्यादा दिन तक जीवित नहीं रह पाएगा। ये एक आर्टिफिशियल किडनी होता है जिससे कि बीमार इंसान के खून को फिल्टर किया जाता है और इस प्रक्रिया को this process is called dialysis. यहाँ पे एक हरे पट्टी में लिखी हुई, ये एक छूट गया था हरे पट्टी में। The English physician William Harvey discovered the circulation of blood, है ना, इन्होंने डिस्कवर किया था विलियम हार्वे ने सर्कुलेशन ऑफ ब्लड, जो मतलब कि खून जो हमारे शरीर में, सर्कुलेशन का मतलब क्या होता है, ब्लड जो हमारे शरीर में एक जगह से दूसरे जगह जाता है, गति करता है, जो मूवमेंट करता है, उसको हम एक जगह से दूसरे जगह सर्कुलेट करता है, एक हर पार्ट में जो ब्लड सर्कुलेट करता है उसको हम कहते हैं सर्कुलेशन ऑफ ब्लड।
The current opinion in those days was that blood oscillates in the vessels of the body. उस समय, उन दिनों में, विलियम हार्वे के टाइम में ये सामान्यतः ऐसा लोगों का मानना था कि खून जो है वो ऑसिलेट करता है, मतलब आगे पीछे ब्लड वेसल्स में। अब उनका जो व्यूज था, for this views Harvey was ridiculed and was called circulator. अब हार-, विलियम हार्वे को, विलियम हार्वे ने ये जो व्यू दिया था कि ब्लड के अंदर में सर्कुलेशन होता है, सर्कुलेशन ऑफ ब्लड, इस बात के लिए उनका म-, मजाक उड़ाया जाता था और उनको सर्कुलेटर बुलाया जाता था। He lost most of his patients. However, before he died, Harvey's idea about circulation was generally accepted as a biological fact. हालांकि उनके इस, अ, इस विचार से, सर्कुलेशन ऑफ ब्लड वाले विचार से उन्होंने काफ़ी अपने मरीज खो दिए, मरीज उनसे इलाज करवाना बंद कर दिए, लेकिन उनके मृत्यु से पहले उनका ये वाला जो फैक्ट था उसको ऑफिशियली एक्सेप्ट किया गया। अब यहाँ similarly when we sweat it helps to cool our body. तो ये अर्थन पॉट, ये आपको घड़े में जिस तरह से कूलिंग इफेक्ट होता है, वही कूलिंग इफेक्ट हम, हमें जब पसीना आता है तो होता है। इसीलिए हमें जब पसीना आता है तो उसके थोड़ी देर के बाद हमें ठंड भी फील होता है। क्यों? कि पसीने के अंदर में पसीना क्या करता है, हमारे बॉडी के अंदर से हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है। Transport of substances in plants. अब पौधों के अंदर में पदार्थों का कैसे परिवहन होता है, मतलब ट्रांसपोर्ट कैसे होता है। In chapter 1 you learn that plants take water and mineral nutrients from the soil through the roots and transport it to the leaves. आप चैप्टर 1 में पढ़ चुके हैं कि पौधे पानी और खनिज वाला न्यूट्रिएंट्स जो है वो मिट्टी से जड़ों के माध्यम से पत्तों में ट्रांसपोर्ट करते हैं। The leaves prepare food for the plant using water and carbon dioxide during photosynthesis. पत्ते पौधों के लिए खाना बनाते हैं, भोजन तैयार करते हैं फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया से पानी और कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करके।
You have learned in chapter 10 that food is the source of energy and every cell of an organism gets energy by the breakdown of glucose. आप चैप्टर 10 में ये भी पढ़ चुके, पढ़ चुके हैं कि एनर्जी का मुख्य सोर्स भोजन होता है और जीव इसका ब्रेकडाउन एनर्जी ब्रेकडाउन करते हैं, इसका विघटन करते हैं, ग्लूकोज का विघटन करते हैं जो कि इनके भोजन के रूप में होता है और एनर्जी पाते हैं। The cells use this energy to carry out vital activities of light life. और सेल्स क्या करते हैं, हमारे कोशिकाएँ इस एनर्जी को, ग्लूकोज को ब्रेकडाउन करने के बाद जो एनर्जी प्राप्त हुआ है उस एनर्जी को वो यूज करते हैं दूसरे कामों में। सेल के जो दूसरे वाइटल, जो महत्वपूर्ण काम है, उस काम को संपादन करने में, उस काम को पूरा करने में वो उसको यूज करते हैं। Therefore food must be made available to every cell of an organism. इसीलिए जीव के हर जीव के ऑर्गेनिज्म के हर सेल तक भोजन पहुंचना चाहिए। You have you ever wondered how water and nutrients absorbed by the root are transported to the leaves? क्या कभी आपने सोचा है कि किस तरह से पानी और न्यूट्रिएंट्स जो कि रूट एब्जॉर्ब करता है वो पत्तों तक पहुंचता है? पत्तों तक प्लांट्स कैसे पहुंचाते हैं? How is the food prepared by the leaves carried to the parts which can not make food? पत्तों में भोजन बनने के बाद उस जगह पे भोजन कैसे पहुंचता है जिस जगह पे भोजन नहीं तैयार होता है? प्लांट्स के जो दूसरे पार्ट खाना नहीं बना पाते हैं वहां तक भोजन कैसे पहुंच पाता है पत्तों से? Transport of water and minerals, यहां पे आपको देखेंगे पानी का और खनिज का परिवहन। Plants absorb water and minerals by the roots. Plants जो है पानी और खनिज को जड़ से एब्जॉर्ब करते हैं, जड़ के माध्यम से एब्जॉर्ब करते हैं, सोखते हैं वहां से, वहां से खींच लेते हैं। The roots have root hair, जड़ों में क्या होता है, रूट हेयर होता है। The root hair increase the surface area of the root for the absorption of water and mineral nutrients dissolved in water. Root hair क्या करता है कि जड़ों का सरफेस एरिया को बढ़ा देता है और इससे क्या होता है, पानी और मिनरल जो कि पानी के अंदर में जो मिनरल घुला हुआ है उसको लेने में उसको मददगार साबित होता है।
The root hair is in contact with the water present between the soil particles. जो रूट हेयर होता है वो सॉइल पार्टिकल के बीच में जो पानी मौजूद होता है उस पानी के कांटेक्ट में होता है। Can you guess how water moves from the root to the leaves? क्या आप कैसे, क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि पानी जड़ों से पत्तों तक कैसे पहुंचता है? What kind of transport system is present in plants? किस तरह का जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो पौधों के अंदर में है जिससे कि पानी जड़ों से पत्तों तक पहुंचता है? Boojho thinks that plants may have pipes to transport water to the entire plant like we have in our homes for the supply of water. Boojho सोच रहा है कि प्लांट्स में भी पाइप की तरह कोई संरचना है जिससे कि पानी उसके पूरे पार्ट तक पहुंच जाता है, पूरे प्लांट तक पहुंच जाता है, जैसे कि हमारे घरों में पाइपलाइंस का सप्लाई होता है, जिससे कि हमारे घरों में पानी का सप्लाई होता है। Well, Boojho is right. Boojho सही सोच रहा है। Plants have pipe like vessels to transport water and nutrients from the soil. Plants के अंदर में पाइप की तरह एक संरचना होती है जो कि मिट्टी से पानी को और न्यूट्रिएंट्स को जड़ों के माध्यम से वो पत्तों तक पहुंचाती है। The vessels are made of special cells. जो वेसल्स होते हैं वो खास सेल्स से बने होते हैं, फॉर्मिंग द वास्कुलर टिश्यू। और ये सेल्स वास्कुलर टिश्यू बनाते हैं। A tissue is a group of cells that perform a specialized function in an organism. Tissue किसे कहते हैं? ये ग्रुप ऑफ सेल्स होता है जो कि किसी खास काम को, किसी खास प्रक्रिया को ये पूरा करते हैं। The vascular tissue for the transport of water and nutrients in the plant is called the xylem. ये जो वास्कुलर टिश्यू है इसी को हम, जो कि पानी को और न्यूट्रिएंट्स को प्लांट में पहुंचाने का काम करता है, इसी को हम जाइलम कहते हैं। The xylem forms a continuous network of channels that connects roots to the leaves through the stem and branches and thus transports water to the entire plant. Xylem एक लगातार जाल बनाता है जो कि रूट्स से, स्टेम से कनेक्ट होते हुए, उनके शाखाओं से कनेक्ट होते हुए पत्ते को कनेक्ट करता है। और इससे क्या होता है कि पानी रूट से ट्रांसपोर्ट हो जाता है। और कंटिन्यूअस नेटवर्क ऑफ चैनल का, चैनल्स का मतलब है कि बीच में रुकावट नहीं होता है। और ये that connects roots to the leaves, roots को पत्ते से कैसे कनेक्ट करता है, तो थ्रू स्टेम, तने के माध्यम से, तने और ब्रांचेस के माध्यम से पत्ते को रूट से कनेक्ट करता है और पानी को ट्रांसपोर्ट करता है पूरे प्लांट में, पूरे पौधे के अंदर में। अब यहाँ पे है पोटैटो का ये एक एक्टिविटी है, इसमें पोटैटो को ऊपर से काट करके बीच में कैविटी बनाना है, काट करके बीच में कैविटी बनाना है और फिर उसके बाद बीच में शुगर सॉल्यूशन डाल देना है, मतलब चीनी वाला पानी। उसके बाद पिन लगाना है ऊपर में, पिन ऐसा लगाना है कि वो ग्लास के नीचे नहीं आए। चलिए हम देखते हैं। Paheli says her mother puts lady finger and other vegetables in water if they are somewhat dry. पहेली बता रही है कि उसकी माँ भिंडी के साथ साथ दूसरी सब्जियों को वो पानी में डाल जा-, डाल देती है अगर वो थोड़ा सूखते हैं तो, सूख जाते हैं तो। She wants to know how water enters into them. वो जानना चाहती है कि पानी उसके अंदर में कैसे चला जाता है, सब्जियों के अंदर में पानी कैसे चला जाता है, पानी वो सब्जी गीला हो जाता है। You know that leaves synthesize food. The food has to be transported to all parts of the plant. This is done by the vascular tissue called the phloem. Thus, xylem and phloem transport substances in plants. आप जानते हैं कि पत्ते खाना बनाते हैं। अब ये खाना जो है उसको, ये जो बना हुआ खाना है उसको प्लांट के दूसरे पार्ट्स में भी उसका पहुँचने की आवश्यकता है। उस, और ये एक वास्कुलर टिश्यू होता है जिसको फ्लोएम कहते हैं, उसके माध्यम से जो बना, जो खाना बन के तैयार है उसको प्लांट के दूसरे पार्ट्स तक पहुंचाया जाता है। Thus xylem and phloem transport substances in plants. इसलिए जाइलम और फ्लोएम ये दो चीज़ें हैं जो कि प्लांट्स के अंदर में चीज़ों को एक जगह से दूसरे जगह लेके जाते हैं।
Activity 11.3, take a large potato and peel off its outer skin. एक बड़ा पोटैटो लीजिए और बाहर से उसको छील दीजिए। Cut one of its ends to make the base flat. उसका फ्लैट उसको इस तरह से नीचे से काट दीजिए कि आप उसको रख सकें। Now make a deep Now make a deep and hollow cavity on the opposite side. Fill half of the cavity with sugar solution and mark the level by inserting a pin in the wall of the potato. Put the potato into a dish containing a small amount of water. यहाँ पे जो कि आपको थोड़ी देर पहले समझाए, पोटैटो को ऊपर से कट कर दीजिए, इसके अंदर में बड़ा सा कैविटी बना दीजिए, इसके अंदर शुगर सॉल्यूशन रख दीजिए और पिन के जरिए उसका लेवल को अंदर मार्क कर दीजिए, उसके अंदर पिन डाल करके, ध्यान रखिएगा पिन जो है। और उसके बाद एक छोटे से बर्तन में आप पानी डाल करके आप उसको आलू को आप डालिए। थोड़ी देर के बाद आप पाएंगे कि ये शुगर सॉल्यूशन का लेवल बढ़ गया है। Put the potato into a dish containing a small wa-, a small amount of water. एक बर्तन में रखिए जिसमें कि पानी, पोटैटो को एक बर्तन में रखिए जिसमें कि पानी है। Make sure that the level of water is below the level of the pin. पानी का जो लेवल है वो पिन से नीचे होना चाहिए। Allow the apparatus to stand for a few hours. और अपरेटस को कुछ घंटों के लिए आप छोड़ दीजिए पानी में डाल करके आलू के साथ। You would find an increase in the level of sugar solution. आप पाएंगे थोड़ी देर के बाद कि शुगर सॉल्यूशन का जो लेवल है उस, उस, वो बढ़ चुका है। How did water get inside the potato? पानी उसके अंदर में कैसे चला गया? For very short distances water can move from one cell to another. थोड़ी दूरी के लिए पानी एक सेल से दूसरे सेल में चली जाती है। In the same way water reaches xylem vessels of the root from the soil. ठीक इसी तरह से पानी जाइलम वेसल तक पहुंचती है रूट के माध्यम से। रूट सेल से जाइलम वेसल का जो सेल है वो सेल के माध्यम से पानी पहुंचता है।
Transpiration. In class six you learn that plants release a lot of water by the process of transpiration. आप क्लास सिक्स में पढ़ चुके हैं कि प्लांट पौधे काफ़ी पानी छोड़ते हैं ट्रांसपीरेशन के प्रोसेस के जरिए। Plants absorb mineral and mineral nutrients and water from the soil. Plant mineral nutrients और पानी मिट्टी से लेते हैं। Now all the water absorbed is utilized by the, sorry, not all the water absorbed is utilized by the plant. सारा पानी जो कि प्लांट एब्जॉर्ब करता है वो उसको उपयोग नहीं कर पाता है। The water evaporates through the stomata present on the surface of the leaves by, by the process of transpiration. अब जो एक्स्ट्रा पानी जो बच गया है वो स्टोमाटा के जरिए वो इवेपोरेट कर जाता है और इस प्रोसेस को हम ट्रांसपीरेशन कहते हैं। Boojho wants to know why plants absorb a large quantity of water from the soil, then give it off by transpiration. Boojho सोच रहा है कि पानी इतना, ये प्लांट्स पौधे इतना पानी क्यों लेते हैं जबकि उन्हें ट्रांसपीरेशन के माध्यम से उन्हें छोड़ देना होता है, पानी को छोड़, बाहर छोड़ देना होता है। The evaporation of water from leaves generates a suction pull which can pull water to great heights in the tall trees. Transpiration also cools the plant. अभी क्या है कि पत्तों में जो ये इवेपोरेशन होता है तो उससे एक तरह का सक्शन, मतलब चूसने से, सक करने से जो फोर्स जनरेट होता है, उससे क्या होता है कि पानी नीचे से ऊपर हाइट की ओर चला जाता है। ट्रांसपीरेशन के प्रोसेस से प्लांट्स के अंदर में एक सक्शन जनरेट होता है। सक्शन मतलब कि यहाँ पे ब्रैकेट में इन ब्रैकेट है, the suck that you produce when you suck water through a straw. जब आप स्ट्रॉ से पानी पीते हैं और जब खींचते हैं, चूसते हैं, खींचते हैं उसको, तो खींचने से जो फोर्स निकलता है उसी को हम सक्शन कहते हैं। जो फोर्स अप्लाई होता है उसी को हम सक्शन कहते हैं। और ये सक्शन के माध्यम से ये सक्शन जनरेट होता है। इससे क्या होता है कि पानी ऊंचाई तक पहुंच जाता है प्लांट्स में नीचे से। Thanks for listening. कृपया video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।